हेलो स्टूडेंट, मैं हूं अजय और लेकर आ चुका हूं जानदार शानदार ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो कि class 12th के लिए है और केमिस्ट्री का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है। तो मेरे चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब तथा बेल आइकन को दबा दीजिए इसी प्रकार के नोटिफिकेशन पाने के लिए। तो चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन हॉर्न सिल्वर है? तो हॉर्न सिल्वर का सूत्र बबुआ इसमें से बी नंबर क्या है, करेक्ट है। हॉर्न सिल्वर होता है H O R N, horn silver. Horn silver का सूत्र ए जी सी एल होता है। तो चलिए यह बोर्ड में पूछा गया क्वेश्चन है तो इसको ध्यान से आप लोग देख लीजिएगा। दो नंबर देखते हैं, गैलेना किसका अयस्क है? गैलेना किसका अयस्क है? तो गैलेना जो है ना बबुआ, ये बी नंबर ऑप्शन आपका सही है। तो B number option is the correct answer. PB का लेड का अयस्क होता है गैलेना, इसको आप लोग याद कर लीजिएगा। चलिए अब तीन नंबर क्वेश्चन देखते हैं। तीन नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से, निम्न में से कौन सल्फाइड अयस्क है? तो इसमें से ये देखिए यहाँ सल्फाइड है, ये नहीं है, यहाँ सल्फर, जिसमें सल्फर होगा वहीं सल्फाइड अयस्क होगा, जाहिर सी बात है। तो ये बी नंबर आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए चार नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। चार नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से कौन कलेक्टर्स हैं? तो कलेक्टर्स जो है ना बबुआ, यह फेन प्लवन विधि में उपयोग किया जाता है किसके लिए, ताकि अधिक से अधिक फेन बने। तो ये पाइन ऑयल या टर्पिन ऑयल होता है कलेक्टर्स। कलेक्टर्स का काम होता है आपका फेन अधिक से अधिक बनाना। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। इसका बी नंबर ऑप्शन क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। यह महत्वपूर्ण है, इसको ध्यान से देख लीजिएगा एक बार। चलिए देखते हैं पांच नंबर क्वेश्चन को। पांच नंबर क्वेश्चन है, स्लैग का प्रयोग किया जाता है। तो स्लैग का प्रयोग सीमेंट बनाने में ए नंबर ऑप्शन है, बी नंबर है उर्वरक बनाने में, सी नंबर ऑप्शन है आपका ए तथा बी दोनों, और डी है नॉन, मतलब कोई नहीं। तो सीमेंट बनाने में और उर्वरक बनाने में स्लैग का प्रयोग किया जाता है। तो यह आपका सी जो है ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है, तो सी आपका आंसर सही हो जाएगा। चलिए अब देखते हैं छः नंबर क्वेश्चन। छः नंबर क्वेश्चन है आपका, छः सौ तिहत्तर केल्विन तापमान पर जेडएनओ के, जेडएनओ के लिए कौन सा अच्छा अवकारक है? तो छः सौ तिहत्तर केल्विन तापमान पर न बबुआ जेडएनओ के लिए सबसे अच्छा अवकारक होता है कोक।
यह बी नंबर ऑप्शन आपका हो जाएगा सही। चलिए सात नंबर देख लेते हैं। निम्न में से सबसे हार्ड लोहा कौन होता है? देखिए लोहा कई प्रकार का होता है, एक कॉस्ट आयरन होता है, एक पिग आयरन होता है, एक पिग आयरन को ही शायद ढलवा लोहा कहा जाता है। तो इसमें से पूछ रहा है आपका कि कौन सबसे हार्ड होता है, सबसे कठोर आयरन कौन होता है? तो सबसे कठोर आयरन जो है होता है ना, यह फेरस सीमेंटेड होता है, फेरस सीमेंटाइड होता है। यह एफ ई थ्री सी यह इसका सूत्र होता है। यह तो आपका है हेमेटाइट, यह है आपका मैग्नेटाइट, यह है आपका सीडेराइट, यह यह है आपका फेरस सीमेंटाइड। तो यह सबसे हार्ड होता है, इसको याद कर लीजिएगा। यह सबसे आपका क्या होता है, कठोर लोहा होता है। चलिए आठ नंबर क्वेश्चन देखते हैं। आठ नंबर क्वेश्चन है आपका, आठ नंबर क्वेश्चन है, एल्युमिनियम ब्रॉन्ज किन दो तत्वों का मिश्रण है? तो एल्युमिनियम ब्रॉन्ज होता है ना, यह दो तत्वों का मिश्रण होता है, एल्युमिनियम तथा कॉपर का। एल्युमिनियम तथा कॉपर का मिश्रण होता है एल्युमिनियम ब्रॉन्ज। चलिए नौ नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। क्रायोलाइट का सूत्र होता है, तो क्रायोलाइट का सूत्र यह काफी महत्वपूर्ण फॉर्मूला है आपका। एल्युमिनियम का अयस्क है क्रायोलाइट, यह अतिरिक्त रूप से याद कर लीजिएगा। एल्युमिनियम का अयस्क होता है क्रायोलाइट। क्रायोलाइट का सूत्र होता है N A three A L F six. C number option is the correct option. C number option क्या है आपका, करेक्ट ऑप्शन है। चलिए देख लेते हैं नौ, नौ नंबर तो हम लोग क्लियर कर चुके हैं। अब दस नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। दस नंबर क्वेश्चन है लोहे पर जंग लगने से, तो ये तो एकदम बबुआ हलवा क्वेश्चन है, एकदम हलवा हल्का क्वेश्चन है। ऐसा क्वेश्चन पूछा भी जाता है बोर्ड में आपके, इसको इतना मतलब लाइटली मत लीजिएगा, ये क्वेश्चन सब पूछा जाता है, एकदम आसान आसान क्वेश्चन बोर्ड में पूछ लिया जा-, जाता है। तो यह लोहे पर जंग लगने से बचाया जा सकता है, पेंट करके, जस्तीकरण करके, प्लास्टिक चढ़ाकर और आल। तो यह आपका क्या हो जाएगा, जस्तीकरण करके, क्योंकि पेंट कीजिएगा तो कुछ दिन के बाद मुरझा उसमें जंग पकड़ लेगा, और प्लास्टिक भी चढ़ाइएगा तो उसमें पानी रुकेगा तो जंग पकड़ लेगा। तो यह जस्तीकरण किया जाता है तो जंग नहीं लगता है। तो यह इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका क्या, करेक्ट आंसर हो जाएगा जस्तीकरण करके। तो चलिए अब दस नंबर क्वेश्चन, दस ही चूंकि हमको बताना था, ग्यारहवां का आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। तो इसे ध्यान से देख लीजिए ग्यारह नंबर क्वेश्चन को, जर्मन सिल्वर किन दो धातुओं का मिश्रण होता है? जर्मन सिल्वर किन दो धातुओं का मिश्रण होता है? तो चार ऑप्शन है, आपको करेक्ट ऑप्शन बताना है इसमें से। तो ऑप्शन इसमें जो करेक्ट, करेक्ट होगा वो आप हमें कमेंट बॉक्स में दे दीजिए और शेयर कीजिए पूरा दबा के वीडियो को, ताकि बच्चों को बच्चों अधिक से अधिक बच्चों के पास पहुँचे और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।